क्या आपको पता है कि दुख का अनुभव कैसे होता है? अगर मेरा बच्चा या मेरी माँ मर गई, जिसे मैंने बहुत चाहा, वो मुझे छोड़ के अगर चला गया, अगर किसी अपने की मृत्यु हो जाती है तो हमारी क्या हालत होती है? हम दुखी हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, अकेले पड़ जाते हैं। हम इतना दुख बर्दाश्त नहीं कर पाते, इसलिए उस दुख से हम दूर भागते हैं। हम उससे बच निकलने की कोशिश करते हैं। जो अकेलापन, जो तन्हाई आती है, अपने को खोने का दुख, भारी दुख जब मुझे घेर लेता है तो मैं इससे बचने के लिए इससे दूर भागता हूँ, किसी विचारधारा को पकड़ता हूँ या किसी धारणा, किसी संकल्पना के पीछे भागता हूँ। हम इस दुख से बचने के लिए कई बातों का सहारा लेते हैं। तो हमारा दुख से भागना हमें समझना होगा। उसे समझने के लिए सिर्फ पूरे सजग होकर उसे देखना काफ़ी है। मैं मेरे दुख से, मेरे अकेलेपन से भागता हूँ और ऐसा मस्तिष्क जो दुख से भागता हो, उसे दबाता हो या उसे नज़रअंदाज करता हो, ऐसे मस्तिष्क के बारे में सजग होना, जागरूक होना काफ़ी है। उस पर नियंत्रण लाने की या उसे बदलने की कोई ज़रूरत नहीं। हमें बस सजग होकर, पूरे जागरूक होकर देखना है कि कैसे हमारा मस्तिष्क वास्तविकता से भागता है, उसे नज़रअंदाज करता है। हमें कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी है, केवल जो हो रहा है उसे सजगतापूर्वक देखना है, बिना किसी चुनाव के। बराबर? तो अब हम सजग हैं, हमें पता है कि कैसे हम इस दुख से भाग रहे हैं और ऐसा होते ही भागना बंद हो जाता है। जब हमारी पूरी नज़र उस पर होती है, जब सजगता आती है, तो भागना रुक जाता है। जिस पल हम भागते हैं, बच निकलने की कोशिश करते हैं, वास्तविकता को नज़रअंदाज करते हैं, उस पल में हमारी ऊर्जा व्यर्थ जा रही होती है।
किसी भी चीज से भागना ऊर्जा को व्यर्थ गंवाना है। लेकिन जैसे ही आपको समझ आ जाता है कि आप भाग रहे हो, जैसे ही आप इसके बारे में सजग हो जाते हो कि आप बचने की कोशिश में हो, जैसे ही आपको पता चलता है, जैसे ही आप सजग हो जाते हो कि आप बच निकलने की कोशिश में हो, वैसे ही ऊर्जा का व्यर्थ जाना बंद हो जाता है। जैसे ही आपको समझ पड़ता है कि आप भाग रहे हैं, वैसे ही जो ऊर्जा व्यर्थ जा रही थी वो बच जाती है। समझ ऊर्जा को व्यर्थ जाते हुए रोक देती है और इसलिए अब आपके पास ज़्यादा ऊर्जा है, ज़्यादा शक्ति है। आपकी जो मौलिक ऊर्जा व्यर्थ जा रही थी, सजगता के कारण, जागरूकता के कारण उसका व्यर्थ जाना रुक जाता है। अब जब आपका भागना बंद हो जाता है, तब आपका सामना वास्तविकता से होता है जो वास्तव में है। आपने किसी अपने को खोया है। मौत, अकेलापन, निराशा, नाउम्मीद होना, जो भी भीतर चल रहा है उस पर नजर रहे, सजगता पूरी हो। जिससे मेरा अब तक संबंध था वो मुझे छोड़कर हमेशा के लिए चला गया। अभी मेरा कोई सहारा नहीं है। मैं अकेला हूँ, अकेला महसूस कर रहा हूँ, मैं असुरक्षित महसूस कर रहा हूँ और मुझ में सजगता है। लेकिन मुझ में अब सजगता है, इसलिए मैं इसे देख पा रहा हूँ। मेरे पास सजग होने के लिए अभी ऊर्जा मौजूद है, क्योंकि मैं इससे बचने की या इससे दूर भागने की या इसे दबाने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। मैं सजग हूँ, होश में हूँ। इस अकेलेपन को लेकर जो मुझे डर है, मैं उसके बारे में पूरा सजग हूँ। बराबर।
हम उस मस्तिष्क को सजग होकर देख रहे हैं जिसने किसी अपने को खोया है। हम उस मस्तिष्क की स्थिति को जांच रहे हैं। इस मस्तिष्क में अभी डर शामिल है। उस डर को देखिए, उससे बचने की कोशिश ना करें, उससे भागे नहीं। बिना किसी भी चुनाव के उसे देखिए, पूरा सजग रहकर देखिए। तब इस सजगतापूर्वक देखने में ही वह डर सच में गायब हो जाता है। हाँ, ये होता है, डर पूरी तरह गायब हो जाता है। और ऐसा होते ही अब आपके पास और भी ज़्यादा ऊर्जा बचती है। आप और भी ऊर्जावान और भी शक्तिशाली हो जाते हो। फिर अब ज़्यादा ऊर्जा के साथ आगे दुख। आप दुखी है। दुख क्या है? खुद पर तरस खाना? हम्म, हम क्यों खुद पर तरस खाते हैं? खुद पर तरस खाना क्या है? मैं उससे महत्वपूर्ण हूं जिसकी मृत्यु हुई है। असल में मैंने जिसकी मृत्यु हुई है उससे कभी प्यार किया ही नहीं। मेरी पत्नी या बच्चा जो भी मुझे हमेशा के लिए छोड़ गया, मैंने उसे कभी प्रेम किया ही नहीं। इस जागरूकता में पता चलता है कि प्रेम कभी था ही नहीं। ये सच्चाई है और इसे स्वीकारना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रेम पूरी तरह से अलग है। जिसे प्यार कहते हैं, प्रेम कहते हैं, वह बहुत अलग है। वो कोई मज़ा या कोई सेक्स इत्यादि नहीं है, वो बहुत अलग है। तो इस जागरूकता में जब आपको पता चलता है कि प्रेम कभी था ही नहीं, तो ये पता चलने के बाद आपके पास और भी ऊर्जा बचती है। अभी आप पूरी तरह से ऊर्जा से भरे हो। अभी भागना नहीं है, डर नहीं है, खुद पर तरस खाना बंद हो चुका है। वो जो दुख था, वो जो अकेलापन था, सब चला गया है, सब कुछ विदा हो चुका है।
और अब आपके पास अपार ऊर्जा है, आप ऊर्जावान हैं और यह उत्साह से भरी ऊर्जा ही असल प्रेम है। इसे ही वास्तविक प्यार कहा गया है। प्रेम पूर्ण सजगता है। पूर्ण सजगता, पूर्ण जागरूकता, यही प्रेम है। टोटल अटेंशन में होना ही प्यार में होना है। खुद से ईमानदार रहिए, जानिए कि प्रेम का मुझे कोई पता नहीं। इस बात को स्वीकार करना। मैंने अब तक तो प्यार करने का नाटक ही किया है, पर वास्तविक प्रेम नहीं किया। इस वास्तविकता को पूरे ईमानदारी के साथ देखना ज़रूरी है। और अभी मैंने जो खोज निकाला है, मैंने जो ढूंढ निकाला है, वो वास्तविक है। जो वास्तविक है, जिसे मैं देखता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। जो भी है, मैं उसके प्रति पूरा जागरूक हूँ और यह जागरूकता ही हमें इस सफ़र में आगे ले जाती है। यह जागरूकता जीवित है, जो निष्कर्ष के बारे में नहीं सोचती। यह सजगता, जागरूकता हमेशा जीवंत है। ये अच्छा या वो बुरा, ऐसा कहने की, ऐसा सोचने की कोई ज़रूरत नहीं। किसी निष्कर्ष पे जाने की कोई ज़रूरत नहीं। बस सजग रहिए। और यही सजगता, यही जागरूकता आपके भीतर जोत बन जाती है। और जब आप पूरे जागरूक हो, तब आप ही प्रेम हो।